Hello everyone, this is Dr.Supriya Sonalika. Very good evening to all of you. आज का जो हमारा क्लास है वो Pgsem-1 के स्टूडेंट्स के लिए है और Pgsem-1 के कोर्स का जो पेपर टू है उसके अंतर्गत हम लोग अपने लास्ट क्लास में पॉलिटिकल थ्योरीज को डिस्कस कर रहे थे। आज के क्लास में हम लोग उसकी प्रकृति के अंतर में जो प्रकृति में जो डिफरेंसेस है परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत में और आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत में किन आधारों पर उनमें डिफरेंसेस, उनमें अंतर किए गए हैं, उनको हम लोग डिटेल्स में देखेंगे। तो परंपरागत और आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत प्रकृति, विषय वस्तु, लक्ष्य और अवधारणात्मक परिधि के संबंध में एक दूसरे से काफ़ी भिन्न हैं और नवीन राजनीतिक सिद्धांत की रूपरेखा निश्चित रूप से स्पष्ट स्पष्ट हो पाई है। फिर भी इतना तो मानना होगा कि आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत में पूर्णतः पृथक या पृथक नहीं हो पाई है दोनों, और किंतु यह परंपरा पारंपरिक राजनीतिक सिद्धांत से काफ़ी दूर अवश्य है और यह आज सामाजिक विज्ञान महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त कर चुके हैं और इसलिए बहुत से विद्वान विद्वानों ने दो राजनीतिक सिद्धांत, परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत और आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत को जो है इसमें कुछ मौलिक अंतर इसमें देखने को मिली है। जैसे कि दृष्टिकोण, विभिन्न दृष्टिकोणों के आधार पर जो अंतर है, बहुत सारे अंतर है। पहला अंतर जो है विषय वस्तु के दृष्टिकोण से है, फिर उसके बाद क्षेत्र की व्यापकता से के दृष्टिकोण से है, राजनीति के अर्थ के दृष्टिकोण से है, राजनीतिक विश्लेषण के उद्देश्य की दृष्टि से है, अध्ययन पद्धति के दृष्टिकोण से है, सामान्य सिद्धांत की खोज के दृष्टिकोण से है और जो है अवधारणात्मक जो विषय परिधि है उसकी दृष्टिकोण से है, अंतर अनुशासनिक दृष्टिकोण से है और मूल्यों के दृष्टिकोण से है। तो ये कुछ डिफरेंसेस है जो विभिन्न विद्वानों के द्वारा बताई गई है आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत और परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत के अंतर्गत, जिसको हम लोग वन बाय वन अब डिटेल्स में देखेंगे। तो पहला जो डिफरेंसेस बताया गया है विद्वानों के द्वारा वह है कि विषय वस्तु के दृष्टिकोण से क्या डिफरेंसेस है परंपरावादी दृष्टिकोण में और आधुनिक दृष्टिकोण में। तो आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत इस संबंध में बुनियादी तौर पे भिन्न और व्यापक पाया जाता है। परंपरागत दृष्टिकोण के अंतर्गत राजशास्त्र मूल्यों और लक्ष्यों को प्रमुख स्थान देता है। उसके विषय राज्य एवं सरकार, उत्पत्ति, विकास, संगठन, प्रकार, राजनीतिक दल, राजनीतिक विचारधाराएं, प्रमुख सरकार एवं संविधानों का अध्ययन है, अंतर्राष्ट्रीय संबंध, लोक प्रशासन आदि थे।
थोड़े से परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत का केंद्र बिंदु राज्य था। प्रोफेसर गार्नर ने एक परिभाषा दी है, उसमें उन्होंने कहा है राजनीति विज्ञान का आरंभ और अंत जो है राज्य से होता है। और आधुनिक राजनीति सिद्धांत राज्य के बिना राजनीति के का अध्ययन करता है और उसके अनुसार राजनीति का कई गुना अधिक प्रभाव और प्रसार राज्य के राज्य के अतिरिक्त किया जाना चाहिए। और इस प्रकार आधुनिक राजनीतिक शास्त्री अपने विषय को राज्य और राजनीतिक संस्थानों के सीमित दृष्टिकोण से मुक्ति दिलाना चाहते हैं। तो इन आधारों पर फर्स्ट ये जो है डिफरेंसेस था। दूसरा जो डिफरेंसेस विद्वानों द्वारा बताया गया है इन दोनों सिद्धांत आधुनिक और परंपरागत दृष्टिकोण के अंतर्गत, उसमें है क्षेत्र की व्यापकता का दृष्टिकोण। क्षेत्र की व्यापकता की के आधार पर क्या चेंजेस है, क्या डिफरेंसेस है। तो परंपरा परंपरागत विचार की तुलना में आधुनिक विचार के अनुसार राजनीति का क्षेत्र जो है काफ़ी व्यापक हो गया है। परंपरागत राजनीति में रूढ़िवादी विषयों जैसे राज्य का लक्ष्य, सर्वश्रेष्ठ सरकार, औपचारिक संस्थाएं, ऐतिहासिक पद्धति आदि का अध्ययन किया जाता था, जिसके विपरीत आधुनिक राजनीति शास्त्र में मूल्यों तथा राज्य एवं उनकी संस्थाओं के बदले राजनीतिक व्यवहार, राजनीतिक प्रक्रियाएं तथा गतिविधियां का अध्ययन किया जाने लगा है। और इसके उपक्षेत्रों में राजनीति राजनीति प्रक्रिया, राजनीतिक प्रक्रिया तथा गतिविधियों का अध्ययन किया जाने लगा है और उनके उप क्षेत्रों में राजनीतिक मनुष्य और उसका व्यवहार, समूह, संस्थाएं, प्रशासन, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति, राजनीतिक समाज, समाजशास्त्र, अंतर अंतर्गत शक्ति, नियंत्रण एवं प्रभाव, अभिजन तथा विनिश्चय प्रक्रिया तथा कृत जैसी इकाइयों का अध्ययन भी किया जाता है। स्वतंत्रता, समानता समानता, प्रजातंत्र जैसी राजनीतिक अवधारणाओं की नई ढंग से व्याख्या की जाती है और आधुनिक राजनीतिक शास्त्र समाजशास्त्र के प्रभाव के अंतर्गत नई नई अवधारणाओं को नए ढंग से अध्ययन करता है, जैसे राजनीतिक समाजीकरण, राजनीतिक संस्कृति, राजनीतिक विकास, राजनीतिक संचार आदि। तीसरा जो डिफरेंसेस है वो है राजनीति के अर्थ के दृष्टिकोण। जो अर्थ को लेकर जो दृष्टिकोण है, तो अर्थ को लेकर क्या दृष्टिकोण है, तो परंपरागत राजनीति जो दृष्टिकोण है उसमें राज्य और उसकी संरचना के संबंध, विषय और समस्याओं को राजनीतिक सिद्धांत का विषय माना जाता है और इसके विपरीत आधुनिक दृष्टिकोण के अनुसार राजनीतिक तथ्यों को कई रूपों में देखा जाता है, जैसे शक्ति, उसकी प्रकृति, उसका प्रयोग के रूप में, एक इकाई के रूप में राजनीतिक व्यक्ति, मूल्यों के उत्पादक, विवरण और कार्यात्मक रूप में, नीतियाँ और नीतियों के निर्माण के रूप में। इस प्रकार नवीन राजनीतिक सिद्धांत राज्य से परे राजनीतिक विषयों का अध्ययन करता है और आधुनिक विचारधारा।
के अनुसार राजनीतिक सिद्धांत का क्षेत्र जो है वो काफ़ी व्यापक हो गया है और इसे वैज्ञानिकता प्रदान करने के दृष्टिकोण से रूढ़िवादी विषयों जैसे राज्य के लक्ष्य, राज्य के लक्ष्य, आदर्श राज्य, औपचारिकता, औपचारिक संस्थाएँ, संस्थानों का अध्ययन, ऐतिहासिक पद्धति आदि आदि को इससे विलग अलग कर दिया गया है। मूल्यों तथा राज्य एवं उसकी संस्थाओं के बदले मनुष्य के राजनीतिक व्यवहार, राजनीतिक प्रक्रियाएँ तथा गतिविधियों का अध्ययन राजनीति, राजनीतिक सिद्धांत के अंतर्गत किया गया है। अनुभववादी राजनीतिक सिद्धांत राजनीति को एक प्रक्रिया, गतिविधि, हित लक्ष्य के रूप में देखता है। संक्षेप में अगर हम बात करें तो आधुनिक राजविज्ञान के अंतर्गत राजनीति की प्रकृति विशिष्ट है और राजनीतिक तथ्यों, घटनाओं, प्रक्रियाओं, प्रतिनिधियों का किसी न किसी रूप में शक्ति, शासन, सत्ता से संबंध होता है और नवीन राजनीति विज्ञान इन्हीं से संबद्ध व्यवहार का अध्ययन करता है, जिसे हम राजनीतिक व्यवहार, पॉलिटिकल बिहेवियर कहते हैं। चौथा जो अंतर है इन दोनों में वो है कि राजनीतिक विश्लेषण के उद्देश्य के दृष्टिकोण से। तो आधुनिक राजनीतिक विश्लेषण भी परंपरागत राजनीतिक राजनीति से भिन्न है। व्यवहारवादी राजनीति का उद्देश्य उत्तम जीवन की प्राप्ति नहीं, बल्कि राजनीतिक घटनाओं को यथार्थ रूप से समझना, उनका वर्णन करना मानते हैं और इससे भी आगे उनका उद्देश्य भविष्यवाणी करना और यथा संभव राजनीतिक घटनाओं को नियंत्रित करना होता है। और इनका मूल्य उद्देश्य सिद्धांत उद्देश्य सिद्धांत निर्माण है और आमतौर पर ज्ञान के लिए ज्ञान, नॉलेज फॉर नॉलेज शेक कहा जाता है। और परंपरावादी विचारक निराधार कल्पना द्वारा आदर्श राज्य, आइडियल स्टेट के बारे में सिद्धांत का निर्माण करते थे, जबकि आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत के अनुसार सिद्धांत का उस अर्थ में प्रयोग किया जाता है जिससे कि वैज्ञानिक पद्धतियों और तकनीकों के द्वारा राजनीतिक घटनाओं की व्याख्या करना संभव हो सके। तो ये चौथी इसकी, इसमें जो अंतर था दोनों में वो था। पांचवा जो अंतर है अध्ययन पद्धति को लेकर है। अध्ययन पद्धति के दृष्टिकोण से लेकर आधुनिक और राजनीति और जो परंपरागत दृष्टिकोण में प्रमुख अंतर उनकी अध्ययन पद्धति को लेकर है। और परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत में अध्ययन की प्रमुख पद्धतियाँ दार्शनिक, ऐतिहासिक और वर्णनात्मक है, जबकि शोध जबकि शोध के स्रोत चिंतन, कल्पना और पुस्तकालयों पर आधारित थे, बट वैज्ञानिक पद्धतियों और तकनीकों का सर्वदा अभाव था इसके अंतर्गत। इसके ठीक विपरीत आधुनिक जो राजनीतिक चिंतन है उसमें अन्वेषण की अनुभववादी पद्धतियों का प्रयोग किया जाता है, एम्पेरिकल मेथड्स का प्रयोग किया जाता है और व्यवहारवादी राजनीतिक विश्लेषण वैज्ञानिक प्रणालियों, साइंटिफिक मेथड्स, विशुद्ध निष्कर्षों, एक्यूरेट कंक्लूजन्स, संचयी शोध और बृहद सामान्यीकरण, जनरलाइजेशन जो है ब्रॉड जनरलाइजेशन पर जोर देता है और इसका सूत्र अन्वेषक की वस्तुनिष्ठता होती है। वैज्ञानिक प्रणाली के प्रयोग का उद्देश्य समस्या को पहचानना, विभिन्न कारणों के बीच संबंध स्थापित करना, आंकड़े जमा करना, परिकल्पना का निर्माण या परीक्षण करना और निष्कर्ष तक पहुंचना होता है। आंकड़ों और निष्कर्षों की प्रामाणिकता की पुनः जांच की जाती है। इसके लिए तरह तरह की प्रणालियां और तकनीकों का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि साक्षात्कार, इंटरव्यू जिसको कहते हैं, विषय विश्लेषण, कंटेंट एनालिसिस थ्योरी है, प्रयोग एक्सपेरिमेंट्स है आदि का प्रयोग किया जाता है। और सामा समान समान प्रकार के अन्वेषण द्वारा सामान्यीकरण की खोज की जाती है और इनके बीच संबंध स्थापित कर सिद्धांत का निर्माण या विकास किया जाता है। तो ये इसके मेथड्स में जो है। इसके बाद जो नेक्स्ट डिफरेंसेस है वो है सामान्य सिद्धांत की खोज का दृष्टिकोण। जो सामान्य कॉमन जो थ्योरीज बनती हैं उसको लेकर डिफरेंसेस है। तो आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत का लक्ष्य केवल छिटपुट सिद्धांतों की खोज करना नहीं, बल्कि एक सामान्य सिद्धांत जनरल जो थ्योरीज है उसको बनाना है। और यह एक ऐसा है, यह ऐसा है जो अन्य विज्ञानों की भांति सदा सत्य और संगत रहेगा। वे जानते हैं कि राजनीतिक सिद्धांत में सामान्य सिद्धांत का निर्माण करना अत्यंत ही कठिन काम है, लेकिन वे इतना से ही संतुष्ट हैं कि सिद्धांत के विकास की दिशा में क्रमशः बढ़ा जा सकता है और उसके स्थान पे प्रतिमानों मॉडल्स का विकास किया जा सकता है, जो अंततः सिद्धांत निर्माण में सहायक सिद्ध होंगे। उदाहरण के लिए मतदान के संबंध में व्यक्ति, दल या समूह के व्यवहार का अध्ययन कर नियमों को का पता लगाना और उनके आधार पर मतदान व्यवहार, वोटिंग बिहेवियर के संबंध में प्रतिमान प्रतिमान तैयार करना, मॉडल्स तैयार करना किया जा सकता है। और परंपरागत राजनीतिक राजनीति में आदर्श की कल्पना की जाती है और सामान्य सिद्धांत का निर्माण नहीं, और अध्ययन की विधियां ऐतिहासिक और दार्शनिक होती हैं, इसलिए वैज्ञानिक आधार पर आम सिद्धांत की खोज करना संभव नहीं होता है। अगली जो इसमें अंतर है आधुनिक और परंपरागत दृष्टिकोण में, तो वो है अवधारणात्मक विषय परिधि से दृष्टिकोण, प्रति परिधि के दृष्टिकोण। तो व्यवहारवादी राजनीति में अवधारणाओं और प्रतिमानों के अतिरिक्त अवधारणात्मक विषय परिधि का उल्लेख भी मिलता है और सिद्धांत निर्माण की दिशा में यह एक महत्वपूर्ण कदम है। व्यवहारवादी शोधकर्ता के सामने एक समस्या अपनी खोजों को एक महत्वपूर्ण कदम है और व्यवहारवादी शोधकर्ता के सामने एक समस्या अपनी खोजों को एक व्यापक ढांचे में गूंथने से पैदा होती है और यह व्यापक ढांचा घटनाओं या क्रियाओं का अर्थ प्रदान करने के लिए आधार का काम करती है। और डेविड ईस्टन ने इसी संदर्भ में अवधारणात्मक विचारबंद फ्रेमवर्क के रूप में सिद्धांत के महत्व को बतलाया है।
और जो एक चलनी या में परिवेक्षित तथ्यों का चयन या छटैया के लिए उपयोग में उपयोगी होती है। परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत राजनीति में इस तरह की अवधारणात्मक विषय परिधि की कल्पना नहीं की जा सकती। पुराने जमाने के विचारक सीधे सिद्धांतों या गूढ़ तत्वों की चर्चा करते थे और उन तक पहुँचने के लिए तथ्यों के विश्लेषण या चयन पर ध्यान नहीं देते थे। तो ये अंतर। और उसके बाद है आपका अंतर अनुशासनिक अनुशासनिक दृष्टिकोण। तो आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत की एक उल्लेखनीय विशेषता इसकी अंतर अनुशास अनुशासनिक पद्धति है और उस पर अन्य सामाजिक विद्वानों का काफ़ी प्रभाव देखने को मिलता है और इसमें अन्य सामाजिक विज्ञानों की पद्धतियों, मान्यताओं, तकनीकों और निष्कर्षों को बताने की प्रवृत्ति का भी काफ़ी विकास हुआ है। और इस दृष्टिकोण से राजनीति शास्त्र पर मनोविज्ञान, अर्थशास्त्र, सांख्यिकी, सूक्ष्म समाजशास्त्र, सामाजिक मानव विज्ञान आदि पर असर देखने को मिला है, असर पड़ा है। पुराने राजनीतिक विचारक अपने विषय को स्वतंत्र रखते थे, अन्य विषयों से कुछ ग्रहण नहीं करते थे, बल्कि अन्य विषयों से उनका विचार इतना घुल मिल मिला रहता था कि राजनीति शास्त्र के को स्वतंत्र विषय के रूप में देखते थे और वे दूसरे विषयों से कोसों दूर रहते थे। अतः आधुनिक राजनीति की भांति परंपरागत राजनीति और अंतर अनुशासनिक अनुशासनिक नहीं पाई गई थी। नेक्स्ट है मूल्यों के दृष्टिकोण। तो आधुनिक राजनीति सिद्धांत की एक प्रमुख विशेषता या उसमें अंतर जो है मूल्यों, उसकी मूल्य निरपेक्षता है, वैल्यू न्यूट्रलिटी। परंपरावादी राजनीतिक सिद्धांत के विषय के आधार पर नैतिक मूल्य थे, जबकि नवीन राजनीतिक सिद्धांत को कठोर विज्ञान का दर्जा दर्जा देने के लिए उसमें मूल्यों को कोई स्थान नहीं दिया जाता। और यह सही है कि आधुनिक व्यवहारवादी राजनीतिक सिद्धांत का विषय तार्किक रूप से हम लोगों के मूल्यों से संबद्ध नहीं है, फिर भी पूर्णतः मूल्यविहीन भी नहीं हो सकता। आधुनिक राजनीति शास्त्र अब उस सत्यता को स्वीकार करने में लगा है और मूल्यों को उचित स्थान देकर राज्य विज्ञान को संगत और उपयोगी बनाने बनाने का प्रयास करने में लगा हुआ है। और लासवेल, डेल, ईस्टन आदि आधुनिक विचारकों ने इस दृष्टिकोण से आधुनिक राजनीति विज्ञान की विज्ञान को परिक, परिकृष्ट परिष्कृत किया है, परिष्कृत किया है, सॉरी परिष्कृत किया है। इसके बाद हम लोग एक कॉमन वे जो देखते हैं राजनीतिक सिद्धांत का एक समग्र दृष्टिकोण क्या है। तो जितनी भी हम लोगों ने डिफरेंसेस अंतर दोनों के बारे में पढ़ा, परंपरागत या आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत के बारे में, तो उससे स्पष्ट है कि परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत और आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत में कुछ मौलिक अंतर है, लेकिन <clears throat> उसका अर्थ यह नहीं है कि यह एक दूसरे से बिल्कुल अलग है।
या एक दूसरे से दूसरे के लिए के लिए लिया, से लिया गया है। वस्तुतः ये दोनों दृष्टिकोण एक दूसरे के पूरक हैं और दोनों में अनुयाश्रित संबंध है इंटरडिपेंडेंट हैं। और वस्तु, वस्तुतः दोनों जो है को मिलाकर राजनीतिक सिद्धांत का एक समग्र रूप जो है इंटरगल फॉर्म में प्रस्तुत किया जा सकता है। और परंपरावादी राजनीतिक, राजनीति साहित्य की आधारशिला पर आधुनिक राजनीतिक शास्त्र के शोधों और खोजों को पर, परिष्कृत और अधिक स्पष्ट किया जा सकता है। और वस्तुतः किसी भी पुराने विषय के अध्ययन के क्षेत्र या तकनीक में जब परिवर्तन होता है तब वह पीछे की उपलब्धियों से एकदम नाता तोड़ ले नाता नहीं तोड़ लेता, बल्कि भूतकालीन आपको भूत भूतकालीन उपलब्धियों पर अपने आप को स्थापित करता है। नवीन राजनीतिक सिद्धांत के बारे में यही कहा जा सकता है जा सकता है। परंपरागत पारस्परिक राजनीतिक सिद्धांत तथा विषयों को बिना समझे प्रयुक्त किए आधुनिक राजनीति शास्त्र तुच्छ और फलहीन हो सकता है। परंपरागत राजनीतिक एवं नवीन राजनीति के बीच संबंध के प्रश्न का उत्तर देने का प्रयास कई विद्वानों ने किया है और हेज हेज यू, यूला, यूलाऊ, हेज यूलाऊ ने कहा है कि उद्दत शब्दों में कहा है कि उद्दत कर ही पार, पार, पारंपरिक राजनीति शास्त्र और आधुनिक राजनीति शास्त्र के अविच्छिन्न संबंधों को दर्शाया जा सकता है। और मेरी समझ में, समझ के अनुसार व्यवहारवादी विश्वास मानवीय अनुभवों के उन आधारों की खोज करता है जिनमें भूतकाल के महान राजनीति शास्त्रों ने अपने विचारों के लिए पोषण एवं विकास के तत्व बनाए हैं। और पुरातन राजनीति सिद्धांतों को जिन गुणों के कारण महान समझा जाता है, वे गुण मनुष्य के राजनीतिक व्यवहारों के व्यवहारों से संबद्ध उनकी स्पष्ट तथा कभी-कभी अंतर्निहित मान्यताएँ हैं। परंपरागत राजनीति परम पारंपरिक और आधुनिक राजनीति शास्त्र की एकता की चर्चा करते हुए रॉबर्ट डेल ने इन शब्द में कहा है कि यह सोचने का पूरा आधार है कि एकता पारंपरिक तथा आधुनिक राजनीतिक शास्त्र को फिर से स्थापित किया जा सकता है। और सुकरात, अरस्तु, मैकियावेली, हैप, हॉब्स तथा टॉकविले टॉकविले जैसे राजनीति शास्त्रियों को की हम चर्चा करते हैं और हमें इसका स्मरण होता है कि समय समय पर राजनीति विज्ञान का अध्ययन जो है बदलता रहा है और यह परिवर्तन समय समय पर होने वाले अनुभववादी अन्वेषणों के कारण अर्थात वैज्ञानिक दृष्टिकोण के कारण ही संभव हो रहा है। और संक्षेप में अगर कहें तो राजनीति, आधुनिक राजनीति सिद्धांत पारंपरिक राजनीतिक सिद्धांत का ही एक परिष्कृत रूप है। दोनों एक ही विषय के ऐतिहासिक विकास के दो चरण हैं और एक को दूसरे से अलग नहीं किया जा सकता और दोनों दृष्टिकोणों को मिलाकर राजनीतिक सिद्धांत का संपूर्ण और प्रौढ़ चित्रण प्रस्तुत किया जा सकता है।
This is all about political, Tadational political theory and Modern political theory. तो मैंने आपको बताया कि आधुनिक राजनीति सिद्धांत और परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत में जो अंतर है उनका आधार क्या था। बहुत सारे आधार थे जिसका इसकी चर्चा मैंने अभी हाल ही तुरंत क्लास में की, और उसमें निष्कर्ष यही निकला कि किसी एक भी को छोड़ के दूसरे को हम सिर्फ दूसरे को लेकर आगे नहीं बढ़ सकते। मतलब हम दोनों का एक समग्र रूप लेकर एक कोऑर्डिनेशन बैठाकर ही आगे बढ़ सकते हैं, और इस तरह से हम राजनीतिक सिद्धांतों के विकास में इन दोनों का लाभ उठा सकते हैं। तो ये था आपको राजनीति, परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत और आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत में अंतर। I hope आपको समझ में आया हो। कोई भी समस्या हो तो आप क्लासेस में डिस्कस कर सकते हैं या या मुझे कमेंट सेक्शन में जाके उस अपने प्रश्न जो है लिख सकते हैं, हम लोग उस पर चर्चा करेंगे। और आज का क्लास यहीं समाप्त करते हैं। नए टॉपिक के साथ बहुत जल्द हम लोग फिर मिलेंगे। तब तक के लिए घर में रहें, सुरक्षित रहें, पढ़ते रहें। Thank you all of you.